जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का संपूर्ण जीके जीएस चैनल पर। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल के माध्यम से बिहार बीएससीसी और bihar daroga की बहुत ही जोरों शोरों से तैयारी कराई जा रही है। तो साथियों, जैसा कि देखिए कि अभी के हम लोग जो ये क्लास कर रहे हैं एडुटेरिया पब्लिकेशन का बुक है जो कि वॉल्यूम 1 है, जिसमें टोटल 15 मॉडल प्रैक्टिस सेट्स दिए गए हैं और अभी तक हम लोगों ने 15 मॉडल प्रैक्टिस सेट्स में से इलेवन जो सेट्स हैं उसे हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। 15 जो इस वॉल्यूम 1 में 15 टोटल प्रैक्टिस सेट हैं और हम लोगों ने 11 सेट्स को कंप्लीट कर लिया है। तो जो भी बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के सारा वीडियो उन्हें प्रोवाइड करा दिया गया है, एक अरेंज कर दिया गया है अच्छे तरीके से, तो वो जा करके अपनी तैयारी जीरो लेवल से और बहुत ही अच्छे स्तर पर लेकर के जाएँ। और देखिए अभी के क्लास में हम लोग करेंगे सेट नंबर 12 जो कि एडुटेरिया पब्लिकेशन का है। और ये जब जैसे ही वॉल्यूम 1 खत्म हो रहा है हमारा, जो कि 2 से 3 दिन के अंदर में खत्म ही हो जाएगा, मात्र 15 सेट्स ही हैं और 12 सेट्स आज के क्लास में हम लोग ले रहे हैं, तो आने वाला बस 3 ही क्लास है इसका। और उसके बाद जब ये वॉल्यूम 1 खत्म होगा एडुटेरिया का, तो हम लोग पढ़ेंगे जो रुक्मणी पब्लिकेशन प्लेटफॉर्म द्वारा निकाला गया है उसका हम लोग वॉल्यूम 1 को पहले कंप्लीट करेंगे, क्योंकि अभी जहाँ तक देखा जा रहा है कि रुक-, कि रुक्मणी पब्लिकेशन का जो बुक है उसमें से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस अभी एग्जाम में लड़ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस अभी एग्जाम में आ रहे हैं उसी बुक से। तो हम लोग जैसे ये खत्म होता है 2 से 3 दिन में, उसके बाद हम लोग रुक्मणी पब्लिकेशन का बुक को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सेट नंबर 12 का पहला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2011 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2011 का जो आयोजन है वो मुंबई में किया गया है। Option number B is the right answer. और मुंबई में 11 से 19 फरवरी तक राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 का आयोजन मुंबई में किया गया है। कब से कब तक? तो 11 फरवरी से 19 फरवरी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2023-24 के अनुसार प्रभावी राजस्व घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत है? तो इसका जो प्रतिशत होगा 1.7% है। Option number B is the right answer. देखिए केंद्रीय बजट 2023-24 में प्रभावी राजस्व घाटा जीडीपी का जो 1.7% है तथा राजस्व घाटा जो है जीडीपी 2.9% है। राजस्व घाटा जीडीपी है 2.9 और प्रभावी राजस्व घाटा जीडीपी जो है वो है 1.7%। नेक्स्ट क्वेश्चन, बजट 2023-24 में किए गए घोषणा के अनुसार नई कर व्यवस्था में कितने रुपए तक आय वाले व्यक्तियों को कर का भुगतान नहीं करना होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 7 lakh. Option number B is the right answer. देखिए बजट 2023-24 के तेईस चौबीस में नई कर व्यवस्था को लाया गया है। बजट 2023-24 में नई कर व्यवस्था को लाया गया है जिसमें 7 लाख रुपए तक के आय वाले व्यक्तियों को कोई भी 7 लाख रुपए तक के आय वाले व्यक्तियों को कोई कर नहीं भुगतान करना पड़ेगा। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत का वैक्सीन निर्माण में कौन सा स्थान है? आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत वैक्सीन निर्माण में कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला, option number A is the right answer. देखिए हमारा जो भारत का स्थान है पहला है 2022-23 में वैक्सीन निर्माण में के स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, E O S zero seven उपग्रह का प्रक्षेपण किस प्रक्षेपण यान में से किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा S S L V D two. Option number A is the right answer. देखिए ई ओ एस सेवन उपग्रह का प्रक्षेपण S S L V D two प्रक्षेपण यान से के द्वारा किया गया, जबकि E O S O six का प्रक्षेपण जो ई ओ एस ओ सिक्स था उसका प्रक्षेपण P S L V C S C fifty four के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन सद्भावना को किसके द्वारा शुरू किया गया? ऑपरेशन सद्भावना को किसके द्वारा शुरू किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्मी के द्वारा शुरू किया गया। Option number B is the right answer. देखिए जम्मू कश्मीर में ग्रामीण क्षेत्रों और एलओसी के पास के क्षेत्रों में लोगों की मदद के लिए भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में अट्ठाईसवें महालेख नियंत्रण कौन बने थे? तो भारत में अट्ठाईसवें महालेख नियंत्रण बने थे Shri S S Dubey. Option number A is the right answer. आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य दिवस 2023 का विषय था। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस 2023 का विषय था वो था health for all. Option number B is the right answer. और विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरस्वती सम्मान 2022 में किसे सम्मानित किया गया? तो सरस्वती सम्मान 2022 में शिव शंकरी को सम्मानित किया गया। Option number C is the right answer. 2022 में बत्तीसवें बत्तीसवें सरस्वती सम्मान से शिव शंकरी को सम्मानित किया गया और उन्हें यह पुरस्कार जो है सूर्यवंशम हेतु दिया गया है। उन्हें यानी कि शिव शंकरी को पुरस्कार जो है सूर्यवंशम हेतु दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक एज गुड माई वर्ल्ड के लेखक हैं। तो पुस्तक as good my as good my world के जो लेखक है वो हैं के एस, देखिए K S Chandrasekhar, K M Chandrasekhar. Option number B is the right answer. देखिए एज गुड माई वर्ल्ड पुस्तक को मार्च 2023 में जारी किया गया था। एज गुड माई वर्ल्ड जो पुस्तक है इसको मार्च 2023 में जारी किया गया था। और इसके लेखक कौन थे? तो इसके लेखक थे के एम चंद्रशेखर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्था द्वारा इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब को लॉन्च किया गया? तो किस संस्था के द्वारा इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब को लॉन्च किया गया? तो वो है G seven. Option number A is the right answer. देखिए ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ लड़ाई में सहयोग करने के लिए जी सेवन के समूह देशों ने इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के नए मुख्य वैज्ञानिक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Jerefi Farrar. Option number B is the right answer. Next question, मुख्यमंत्री देव देवदर्शन यात्रा योजना की शुरुआत किस राज्य द्वारा किया गया है? तो किस राज्य के द्वारा किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोवा सरकार के द्वारा किया गया है। Option number A is the right answer. और देखिए इस योजना के तहत 50 वर्ष से अधिक आयु के लोग तीर्थ के लिए आवेदन कर सकते हैं। 50 वर्ष से जो जिनका अधिक एज हो रहा है वो तीर्थ तीर्थ यात्रा के लिए आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रजवंशी लाल जिनका हाल ही में निधन हो गया उनका संबंध किस किस क्षेत्र से था?
तो ब्रजवंशी लाल जिनका हाल ही में निधन हो गया, इनका जो संबंध, इनका जो संबंध था वो पुरातत्व संबंध से था, पुरातत्व संबंध से था, तो पुरातत्व क्षेत्र से था। देखिए ब्रजवंशी लाल जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका जो संबंध था वो पुरातत्व क्षेत्र से था। Option number B is the right answer. Next question, किस राज्य गौ सेवा आयोग, किस राज्य द्वारा गौ सेवा आयोग विधेयक को पारित किया गया है? तो किस राज्य द्वारा गौ सेवा आयोग विधेयक को पारित किया गया है? वो है Maharashtra. Option number A is the right answer. और इस कानून के तहत देसी गायों बैलों के प्रजनन को बढ़ाने पर कार्य किया जाएगा। Next question, M three M Hurun global rich list 2023 में पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर है Mukesh Ambani. Option number A is the right answer. M three M Hurun global rich list में 2023 में पहले स्थान पर है Mukesh Ambani. Option number A is the right answer. और विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में नीतू घंघास ने कौन सा पदक जीता है? तो नीतू घंघास ने जो स्वर्ण पदक को जीता है। Option number A is the right answer. देखिए विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में नीतू घंघास ने 48 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। कितने वर्ग में? तो 48 किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक को जीता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 में आतंकी प्रभावित देशों में भारत का स्थान क्या है? तो आतंकी प्रभावित देशों में भारत का स्थान तेरहवां है। Option number C is the right answer, जबकि पहले स्थान पर अफगानिस्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चीन के राष्ट्रपति ने पुनः राष्ट्रपति का पदभार संभाला है, यह उनका कौन सा कार्यकाल है? तो यह जो है उनका तीसरा कार्यकाल है। Option number B is the right answer. चीन के नए राष्ट्रपति पुन शी जिनपिंग बने हैं, ये लगातार तीसरी बार राष्ट्रपति बने हैं और इनका संबंध सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का विषय था। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का विषय था वो था वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। Option number A is the right answer. और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है प्रतिवर्ष 28 फरवरी को, 28 फेब को मनाया जाता है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार वैश्विक स्तर पर विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाई गई थी? तो पहली बार विश्व वैश्विक स्तर पर विश्व आर्द्रभूमि दिवस जो है उन्नीस सौ सत्तानवे में मनाई गई थी। Option number A is the right answer. Next question, प्रधानमंत्री राष्ट्र राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 में कितने बच्चों को पुरस्कृत किया गया? तो 2023 में बाल पुरस्कार का जो कितने बच्चों को पुरस्कृत किया गया? तो 11 बच्चों को पुरस्कृत किया गया है। और देखिए जिसमें 6 लड़के हैं और 5 लड़कियां हैं। और 2022 में ये तो हो गया 2023 का, जिसमें टोटल 11 को पुरस्कृत किया गया है और जिसमें से 6 लड़के और 5 लड़कियां हैं। और 2022 में 29 बच्चों को और 2021 में 32 बच्चों को पुरस्कृत किया गया था। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटो का इकतीसवां देश मार्च 2023 में कौन बना है? तो नाटो का इकतीसवां देश मार्च 2023 में कौन सा बना है? तो होगा Finland. Option number C is the right answer. और देखिए नाटो की स्थापना जो है nineteen forty nine, nineteen forty nine में किया गया था और फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में फिनलैंड पहले स्थान पर है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में फिनलैंड जो है पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार खादी तथा हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? बिहार खादी तथा हैंडलूम का ब्रांड एम्बेसडर मैथिली ठाकुर को बनाया गया है। Option number A is the right answer, Maithili Thakur is the right answer. Next question, ASSOCHAM, ASSOCHAM, ASSOCHAM के नए अध्यक्ष कौन बने? तो अयोचम के नए अध्यक्ष जो बने हैं वो हैं Ajay Singh. Option number A is the right answer. देखिए अयोचम के नए अध्यक्ष अजय सिंह बने हैं और इनके उपाध्यक्ष जो है वो संजय नाथन बने हैं। इनके उता-, उपाध्यक्ष जो हैं संजय नाथन बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी धारा प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो कौन सी सा-, धारा जो है जो कि प्रशांत महासागर से संबंधित नहीं है? तो इसका रे-, सही आंसर हो जाएगा Benguela. Option number D is the right answer. देखिए बेंगुएला जलधारा डंडी, डंडी जला, जलधारा है। वेनेजुएला जो जलधारा है वो ठंडी जलधारा है, ठीक है, जो अटलांटिक महासागर की जलधारा है। वेनेजुएला जलधारा ठंडी महा, ठंडी जलधारा है जो अटलांटिक महासागर की जलधारा है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योटो प्रोटोकॉल को लागू किया गया। तो क्योटो प्रोटो-, क्योटो प्रोटोकॉल को जो लागू किया गया इसका राइट आंसर हो जाएगा 2005 में लागू किया गया क्योटो प्रोटोकॉल को। Option number C is the right answer. और देखिए 16 फरवरी 2005 को क्योटो प्रोटोकॉल को लागू किया गया था और क्योटो सम्मेलन जो है दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में जापान के क्योटो शहर में आयोजित किया गया था। कब किया गया था? तो दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में, दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सकाई जनजाति निवासी करती है। तो सकाई जनजाति जो है वो मलेशिया के वनों में निवासी करती है। Option number A is the right answer. और देखिए इस जनजाति का रंग साफ तथा कद लंबा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजूर उत्पादक में अग्रणी देश है। देखिए यहाँ पर टाइपिंग एरर है जो बुक के तरफ से है 28 और यह, ये था 29। तो देखिए 29 नंबर क्वेश्चन हम लोग का कह रहा है कि खजूर उत्पादक में अग्रणी देश है। तो खजूर उत्पादक में कौन सा देश है अग्रणी? तो वो है Iraq. Option number B is the right answer, Iraq. और देखिए कि विश्व में सबसे अधिक खजूर का उत्पादक निर्यात इराक द्वारा किया जाता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यान, सत्यांशन पर्वत स्थित है। सत्यांशन पर्वत जो है वो चीन में स्थित है और सत्यांशन पर्वत जो है चीन की एक प्रमुख पर्वत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमलांग बांग, कमलांग बाघ रिजर्व स्थित है। तो कमलांग बाघ रिजर्व जो है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। Option number C is the right answer. और देखिए कमलांग बाघ रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। इसकी स्थापना 2016 में किया गया था और जो ये कल्याण बाघ है इसकी स्थापना जो है 2016 में किया गया था और यह सात सौ तिरासी, सात सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का व्यस्त व्यस्तम आंतरिक जलमार्ग है। तो विश्व का व्यस्तम आंतरिक जलमार्ग जो है वो है सेंट लॉरेंस नदी जलमार्ग। Option number A is the right answer, Saint Lawrence नदी जलमार्ग। देखिए विश्व का व्यस्तम आंतरिक जलमार्ग सेंट लॉरेंस नदी जलमार्ग है और नील नदी जो विश्व की सबसे बड़ी लंबी है, सबसे बड़ी नदी है, नील नदी सबसे बड़ी नदी है पूरे विश्व की। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है। तो कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है सेंटोस को, सेंटोस को। Option number B is the right answer. और देखिए कि विश्व में सर्वाधिक कॉफी का उत्पादक जो है ब्राजील करता है और सेंटोस ब्राजील का ही एक कॉफी बंदरगाह है। सेंटोस जो है ब्राजील का एक कॉफी बंदरगाह है और यहाँ से कॉफी का सर्वाधिक निर्यात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव किसने पेश किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव जो था वो जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, पेश किया था। Option number A is the right answer. और देखिए कब पेश किया था? तो आठ अगस्त, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को जवाहरलाल नेहरू ने भारत छोड़ो आंदोलन को पेश किया था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जो पेश किया गया था, जिसका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने समर्थन किया था। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत छोड़ो आंदोलन को समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पालखेड़ा का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ था? तो पालखेड़ा का जो युद्ध है वो बाजीराव प्रथम और निजामुल मुल्क। ऑप्शन नंबर बाजीराव प्रथम और निजाम, option number B is the right answer. देखिए पालखेड़ा का युद्ध 1728 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बाजीराव प्रथम और निजामुल के बीच हुआ था, जिसमें निजाम की हार हुई थी, इसमें निजामुल की हार हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इल्बर्ट विवाद बिल विवाद के कारण किस गवर्नर जनरल वायसराय को त्यागपत्र देना पड़ा था? तो इल्बर्ट बिल विवाद के कारण किस गवर्नर जनरल को वायसराय को त्यागपत्र देना पड़ा था? तो वो थे लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन को जो था त्यागपत्र देना पड़ा था उस वक्त। Option number A is the right answer. और देखिए इल्बर्ट बिल जो कि अठारह सौ तिरासी के विवाद के कारण रिपन को कार्यकाल समाप्त होने के पूर्व ही त्यागपत्र देना पड़ा था और रिपन का जो कार्यकाल था वो 1880 से 84 तक था। ठीक है, आगे देखिए किस अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं, और कहीं ना कहीं सत्य भी कहा था, अभी तक गांधीवाद नहीं मर, नहीं मरा है। देखिए किस अधिवेशन में ये कहा गया था, तो वो अधिवेशन था कराची का अधिवेशन था। Option number C is the right answer. और देखिए कांग्रेस ने कराची अधिवेशन 1931 जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी, इस अधिवेशन में ही गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद कभी भी नहीं मर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न प्रश्नों का सही मिलान करें। तो निम्न प्रश्नों का सही मिलान करें। देखिए ईस्ट इंडिया एसोसिएशन है अठारह सौ छियासठ हो जाएगा, पहला का अठारह सौ छियासठ हो जाएगा, और तत्वबोधिनी सभा अठारह सौ उनचालीस हो जाएगा।
सोशल सर्विस लीग 1911 और नौजवान सभा 1926। देखिए क्या हो गया आंसर, 4 2 1 3, 4 2 1 3। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में है 4 2 1 3 is the right answer, option number B is the right answer. Next question, असहयोग आंदोलन चलाने का प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो असहयोग आंदोलन चलाने का जो प्रस्ताव था किस कांग्रेस, किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो वो था नागपुर अधिवेशन। Option number B is the right answer, Nagpur अधिवेशन था ये। और देखिए 1920 में नागपुर के कांग्रेस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का चलाने का प्रस्ताव पारित किया गया था और 1 अगस्त 1920 को गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को शुरू किया था, ठीक है, तथा 12 फरवरी 1922 को इसे स्थगित भी कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत-, सत्यनग युग का अकबर किसे कहा जाता था? तो सत्यनग युग का अकबर किसे कहा जाता था? वो थे Firoz Shah Tughlaq. Option number D is the right answer, Firoz Shah Tughlaq. Next question, प्रसिद्ध दर्शन द्वैतवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो ये किया था Nimbarkacharya. Option number B is the right answer, Nimbarkacharya ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल शासक को शाही दरवेश कहा जाता था? तो किस मुगल शासक को शाही दरवेश कहा जाता था? तो वो थे Aurangzeb. Option number C is the right answer, Aurangzeb थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान में युगल सौदा, शवदाह का प्रमाण मिला है? तो किस स्थान में युगल शवदाह का प्रमाण मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कालीबंगा। कालीबंगा में जो है युगल शवदाह का प्रमाण मिला है। Option number C is the right answer. और देखिए एक कब्र में एक ही व्यक्ति का को व्यक्ति को दफनाया जाता था, ठीक है, ये आप लोग को अच्छे से पता है। अभी भी एक कब्र में एक ही व्यक्ति को दफनाया जाता है, किंतु कालीबंगा तथा लोथल में क्रमशः एक या तीन युगल शवदाह को उदाहरण मिलते हैं। कालीबंगा और लोथल में एक ही कब्र में दो, एक से ज्यादा, एक या तीन ऐसे कब्र भी मिलते हैं जिसमें एक एक और तीन तीन जो है क्या बोलते हैं लाश होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक देवमंडल में निम्न में से किसे युद्ध का देवता माना जाता है? तो वैदिक देवमंडल में निम्न में से इंद्र को जो है युद्ध का देवता माना जाता है। और देखिए इंद्र को आर्यों का युद्ध नेता तथा वर्षा का देवता भी माना जाता है। इंद्र को आर्यों का युद्ध नेता और वर्षा का देवता भी माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा इंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शासक को स्वर्ण सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है? तो निम्नलिखित में से जो है विम कडफिसेस को स्वर्ण सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है। आगे देखिए सर्व-, सर्वप्रथम सोने के सिक्के जो है कि, ए, किसान शासकों में विम, विम कडफिसेस ने जारी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में शामिल समानता, स्वतंत्रता और बंधुता के आदर्श की प्रेरणा संबंधित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किससे संबंधित है? तो फ्रांस की क्रांति से संबंधित है। Option number B is the right answer. और देखिए 1789 से लेकर के 1799 तक से प्रेरित है ये। इसका वर्ष जो है 1789 से 1799 तक है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बात के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? तो उद्देशिका जो संविधान का हिस्सा नहीं है ये, ये है Berubari. Option number A is the right answer. देखिए केरल राज्य के 1373 बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय को पलटते हुए अभी उद्देश्य को, उद्देशिका को संविधान का भाग मान लिया है। और जो कि बेरुबाड़ी है जो पहले संविधान का, उद्देशिका को संविधान का हिस्सा नहीं माना था, मगर अभी केरल राज्य ने इसे मान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति पर बिना मुकदमा चलाए कितना समय तक बंदी, बंदी बनाया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 3 माह। Option number B is the right answer, 3 माह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 कर रहा है कि राज्य, राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम गणपूर्ति क्या है? तो कोरम जो गण-, गणपूर्ति है वो है कुल सदस्य का 10वां भाग। Option number C is the right answer. देखिए राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कम से कम 10 सदस्य की 10 सदस्य होने चाहिए और 10 सदस्य या कुल सदस्यों का 10वां भाग यानी कि कुल सदस्यों का 1/10 ये भी होना चाहिए, तो अधिक हो तो कोरम गतिपूर्ण होगा। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष पद त्याग, त्यागना चाहे तो उसे अपना त्यागपत्र देना चाहिए। यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष अपना पद को त्याग देना, त्यागना चाहता है तो उसे त्यागपत्र किसे देना चाहिए? तो उसे त्यागपत्र देखिए इनमें से कोई भी नहीं होगा, क्योंकि उसे जो है इसका पहले तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और देखिए उसको त्यागपत्र आखिर देना किसको चाहिए, तो उसे जो संविधान के अनुच्छेद एक सौ वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन ख के अनुसार, वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन ख के अनुसार विधानसभा अध्यक्ष अपना पद विधानसभा के अध्यक्ष को संबोधित कर अपने हस्ताक्षर लेख द्वारा त्याग कर सकेगा। ठीक है, वो किसे, तो अपने उपाध्यक्ष को संबोधित करेगा। ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं होगा, वो अपने उपाध्यक्ष को देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। तो कार्यकारी न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है वो उच्च न्यायालय में की जाती है। Option number A is the right answer. देखिए अनुच्छेद 224 के तहत उच्च न्यायालय के में कार्यकारी न्यायाधीशों का प्रावधान है। अनुच्छेद कितने में, तो 224 में, 224 के तहत यह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह विषय जिन पर केंद्र व राज्य सरकारों दोनों कानून बना सकती है वो उल्लेखित है। तो क्या चीज उल्लेखित है, वो है समवर्ती सूची में उल्लेखित है। Option number C is the right answer.
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सुमेलित नहीं है? तो निम्नलिखित में से जो कौन सी सुमेलित नहीं है तो वो है राज्य पुनर्गठन आयोग 1956। देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए ये क्यों गलत है, क्योंकि इसमें क्या बोल रहा है कि सही सुमेलित नहीं है, तो ये गलत है। तो इसका आखिर क्या होगा कि राज्य पुनर्गठन आयोग का इसका होगा 1953 में इसकी स्थापना हुई थी, ना कि 1956 में, इसीलिए राइट आंसर होगा option number D. Next question, भारतीय संविधान में कौन सा अनुच्छेद कारखाने में बालकों के नियोजन को प्रतिषेध करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 24। Option number B is the right answer. देखिए अनुच्छेद 24 में 14 वर्ष से कम आयु वाले किसी बच्चों को कारखाने खा-, खानों या अन्य किसी जोखिम भरे काम पर नियुक्ति नहीं किया जा सकता है, अनुच्छेद 24 के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रस्ताव सरकार द्वारा पा-, प्रस्तुत किया जा सकता है? तो सरकार द्वारा जो कि प्रस्तुत किया जाता है वो है विश्वास प्रस्ताव। Option number A is the right answer. देखिए विश्वास प्रस्ताव जो है सरकार द्वारा पेश किया जाता है, यह केवल लोकसभा में पेश किया जाता है, ठीक है। इस ये प्रधा, ये जो प्रस्ताव है विश्वास प्रस्ताव, ये सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए तेल शोधक कारखाना है और उसका राज्य है, तो सही सुमेलित जो नहीं है वो है नागपट्टिनम। ऑप्शन नंबर सी है नागपट्टिनम आंध्र प्रदेश, ये गलत होगा। Option number C is the right answer, क्योंकि इसमें कह रहा है कि सही सुमेलित नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नागपट्टिनम का होता कहाँ पर है, इसका राज्य क्या है, नागपट्टिनम का तेल शोधक कारखाना जो नाग-, नागपट्टिनम है ये कहाँ पर है, तो ये तमिलनाडु में है, ठीक है, ना कि आंध्र प्रदेश में। Next question, Tadoba national park उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में है, तो यह है महाराष्ट्र राज्य में स्थित है Tadoba national park. Option number C is the right answer. Next question, Rawat Bhatta परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में स्थित है? तो रावत भट्टा परमाणु विद्युत गृह जो है वो राजस्थान में स्थित है। Option number B is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से ग्रेनाइट सिटी के रूप में किस देश को जाना जाता है? तो निम्नलिखित में से ग्रेनाइट सिटी के रूप में एडवर्डिन जो कि स्कॉटलैंड में है इसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरहद, सरहदी गांधी के उपनाम से किस व्यक्ति को जाना जाता है? तो सरहदी गांधी के उपनाम से जो है अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। Abdul Ghaffar Khan, option number A is the right answer. और देखिए भारत रत्न जो है इनको दिया दिया गया था, भारत रत्न प्राप्त किए थे अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव की कौन सी क्रिया जलवायु द्वारा सर्वाधिक प्रभावित होती है? तो मानव की जो कौन सी क्रिया है जलवायु द्वारा जो कि सर्वाधिक प्रभावित होती है वो है कृषि। Option number C is the right answer. देखिए कृषि में सबसे ज्यादा पानी लगता है ना, आप लोगों को अच्छे से पता है कि खेत में पटवन वगैरह बहुत सारा चीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा घटक जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण है? तो कौन सा घटक है जलवायु प्रदूषण का मुख्य कारण है? तो वो है सभी। Option number D is the right answer. देखिए प्रदूषण भी है, ओजोन क्षरण भी है और ग्रीन हाउस भी है, ठीक है। आगे देखिए, भारत में एग्रो इकोलॉजी जोन्स की संख्या वर्तमान में कितनी है? तो इको इकोलॉजी की जो है अभी जोन्स की संख्या 20 है। Option number C is the right answer. Next question, राष्ट्रीय
बागवानी परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो राष्ट्रीय बागवानी परिषद की स्थापना जो है 1984 में की गई थी। Option number D is the right answer. और देखिए इसका जो मुख्यालय है गुरुग्राम यानी कि हरियाणा में है। राष्ट्रीय बागवानी परिषद जो है ये जो है अभी कहाँ पर है? गुरुग्राम में है, जो कि हरियाणा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व आपात नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व आपात, आपात नियंत्रण दिवस जो है पंद्रह अक्टूबर को, तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है, सॉरी तेरह अक्टूबर को। Option number C is the right answer, तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है। और बारह नवंबर को विश्व निमोनिया दिवस भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन संश्लेषण का सही क्रम कौन सा है? तो प्रोटीन संश्लेषण का जो सही क्रम है वो है डीएनए, आरएनए और एमिनो एसिड और प्रोटीन। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, DNA, RNA, amino acid और प्रोटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रिका में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया जाता है? तो केंद्रिका में निम्नलिखित में से जो क्या नहीं पाया जाता है वो है carbohydrate. Option number B is the right answer. देखिए केंद्रिका में प्रोटीन 85%, आरएनए 10% तथा डीएनए 5% होता है। ठीक है, आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोआ जनित रोग है? तो कौन सा प्रोटोजोआ जो है जनित रोग है? ये तीनों जनित रोग है, मलेरिया, कालाजार और निद्रा भी, इनमें से सभी। D option number D is the right answer. देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकाश संश्लेषण उर्वरण उर्वरक नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा anthocyanin. Option number D is the right answer, anthocyanin सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप में उपस्थित कोशिका भित्ति निम्नलिखित में से किससे निर्मित होती है? तो किससे निर्मित होती है? वो होती है सेलुलोज से निर्मित होती है। Option number C is the right answer. देखिए पा-, पादप में उपस्थित कोशिका जो है भित्ति सेलुलोज को बनी, सेलुलोज की बनी होती है और यह जो है एक बहुत ही जटिल पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे में लचीलापन किस अस्थायी ऊतक के कारण होता है? तो पौधे में लचीलापन जो होता है वो होता है कालेनकाइमा के कारण होता है। Option number B is the right answer, collenchyma के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वनस्पति जगत का सबसे बड़ा समूह वर्ग है? तो वो है Thallophyta. Option number A is the right answer, Thallophyta है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण भाग है? तो पौधे का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग जीवन चक्र की दृष्टि से है वो है पुष्प। और देखिए पुष्प इसलिए है क्योंकि पुष्प पौधे के प्रजनन में सहायक होता है। ठीक है, पुष्प जो है पौधे के प्रजनन में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए उड़ने वाला जो पक्षी है वो हो जाएगा एक्सोसिटस एक, और ब्रिज पर चढ़ने वाला मेढक ये होगा हाइला, हाइला, और उड़ने वाली छिपकली जो है वो होगी टेगरो, और उड़ने वाली जो स्तनधारी है वो है चमगादड़। देखिए क्या हो गया, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक इज द राइट आंसर। देखिए option number A is the right answer, चार तीन दो एक सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में क्या नहीं बदलता है? तो प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में प्रकाश आवृत्ति नहीं बदलती है। Option number C is the right answer. Next question, जल का जी, जल का त्रिक बिंदु ताप किस तापमान पर होता है? तो वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है। Option number A is the right answer. देखिए दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब निम्नलिखित में से कहाँ पर बनता है? तो दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब जो होता है निम्नलिखित में से रेटिना के पीछे बनता है। Option number C is the right answer. देखिए दूर की दृष्टि दोष में रोग, रोगी को दूर की वस्तु साफ दिखाई देती है, ठीक है, परंतु नजदीक की जो, जो वस्तु होती है वो साफ नहीं दिखाई देती है। इसमें प्रतिबिंब जो होता है रेटिना का वो पीछे होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भौतिक राशि, राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिणाम की आवश्यकता होती है? तो वो है विद्युत धारा। Option number C is the right answer, विद्युत धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कोणीय वेग की बीमा है, तो कोणीय वेग की बीमा कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, भाप अंगार गैस मिश्रण होता है, तो भाप अंगार गैस जो मिश्रण होता है वो है CO and H two. Option number, option number D is the right answer, CO और एच टू। देखिए इस गैस में एच टू जो है पचास परसेंट है, भाप अंगार गैस में एच टू जो है पचास percent, H two, H two पचास परसेंट और सी ओ जो है पैंतालीस परसेंट होता है, और जो पाँच परसेंट होता है वो अन्य कुछ गैसें होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो हो जाएगा लाउड स्पीकर है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में उपकरण करने वाला है। देखिए next question, question number 82, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो निम्नलिखित में से जो कौन सा कथन सत्य है वो है पृथ्वी के घूर्णन गति, गति घटने पर जी का मान बढ़ता है। Option number C is the right answer, पृथ्वी के घूर्णन गति पर जी का मान बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, घुलनशील नमक मिलाने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो घुलनशील नमक मिलाने पर जल के पृष्ठ प्रभाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वो होता है बढ़ता है। Option number A is the right answer, बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्यूमर का पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो ट्यूमर का जो पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से आर्सेनिक 74 का उपयोग किया जाता है। Option number C is the right answer. Next question, आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्वों का आकार होता है, तो ऊपर से नीचे आने पर तत्वों का आकार जो है बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिल्वेनाइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? सिल्वेनाइट जो है निम्नलिखित में से सोना धातु का अयस्क है। Option number B is the right answer, सोना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंथेटिक, सिंथेटिक कंबल, स्वेटर इत्यादि बनाने में ऊन के विकल्प के रूप में इस्तेमाल होने वाला पॉलीमरिक फाइबर है, तो पॉलीमरिक फाइबर कौन सा है? वो है Orlon. Option number B is the right answer. और देखिए ओरलोन जो है, ओरलोन का उपयोग सिंथेटिक कंबल, स्वेटर इत्यादि बनाने में ऊन के विकल्प के रूप में किया जाता है, ठीक है, ऊन के विकल्प के रूप में ओरलोन को किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर एक उपकरण है जो, ट्रांसफार्मर जो है एक उपकरण है जो कि वोल्टेज बढ़ाता है और वोल्टेज कम करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ट्रांसफार्मर एक ऐसा उपकरण है जो वोल्टेज बढ़ा, बढ़ाता है तथा कम भी करने की क्षमता रखता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल 1 और 2, option number A is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन सा एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? तो रेडियो एक्टिव तत्व जो नहीं है वो है titanium. Option number B is the right answer, titanium सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी घटक प्रकाश में अपरिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो कौन सा घटक जो है प्रकाश में अपरिवर्तन का उद्गा-, अपरिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हीरे का चमकना। Option number D is the right answer. देखिए हीरे का चमकना प्रकाश के पूर्ण आंतरिक पर्यावर्त-, पर्यावर्तन का उदाहरण है, ठीक है, ना कि अपरिवर्तन का उदाहरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी में निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया जा सकता है? तो किसको शामिल नहीं किया जा सकता है? वो है विदेशी निवासियों का आय। Option number D is the right answer, विदेशी निवासियों का आय को जीएनपी में शामिल नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर किसी देश का भुगतान संतुलन विपरीत हो गया हो तो उसे किस संस्था में मदद लेनी पड़ेगी? तो उसे किस संस्था में मदद लेनी पड़ेगी? वो होगा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। Option number C is the right answer. देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष अपने सदस्य देशों को भुगतान संतुलन विपरीत हो जाने पर सहायता प्रदान करता है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जब पैसे की आपूर्ति बढ़ जाती है और पैसों की मांग कम हो जाती है तो यह होगा, तो यह क्या होगा? ब्याज की दर में कमी होगी। Option number B is the right answer. देखिए जब पैसे की आपूर्ति बढ़ जाती है और पैसे की मांग कम हो जाती है तब ब्याज की जो कमी है, ब्याज की दर में कमी हो जाती है, ठीक है। Option number B is the right answer. Next question, union budget में राजकोषीय घाटा निम्न में से किसके बराबर हो है? तो किसके बराबर है? तो होगा आंतरिक और बाह्य उधार में शुद्ध वृद्धि। Option number A is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से कौन भारत में सेवा क्षेत्र का हिस्सा नहीं है? तो कौन जो है भारत में सेवा क्षेत्र का हिस्सा नहीं है? वो होगा निर्माण। Option number B is the right answer. देखिए निर्माण द्वितीय क्षेत्र का हिस्सा है, ठीक है, ना कि भारत में सेवा क्षेत्र का हिस्सा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निर्माण। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए यहाँ से मैथ का क्वेश्चन चालू होता है तो हम लोग मैथ का क्वेश्चन का सिर्फ आंसर आप लोगों को बता देते हैं डेली डेली के क्लासेस में, क्योंकि इसे अगर हम बनाने लगे तो बनाने मैथ जो है वो लाइव क्लासेस में ही अच्छा लगता है, ऐसे बनाने में समझ में नहीं आता है। आप लोगों को भी बहुत सारा सवाल रह जाता है जो कि आप लोग नहीं पूछ पाएंगे, इसीलिए हम सिर्फ इसका आंसर आप लोगों को बता देते हैं। देखिए 96 का आंसर होगा 10.5 किलोमीटर, 97 का आंसर हो जाएगा 6.5 किलोमीटर पर आवर, 98 का आंसर हो जाएगा 154 semi metre square. Option number B is the right answer. 99 का आंसर हो जाएगा 2 और 100 नंबर का आंसर हो जाएगा प्रत्येक समचतुर्भुज एक वर्ग होता है, प्रत्येक समचतुर्भुज के एक वर्ग होता है। Option number C is the right answer. तो साथियों यही था हमारा आज का क्लास।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। देखिए साथियों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि शाम के टाइम में भी ज्ञान बिंदु सर का जो टेस्ट सीरीज है उसकी भी तैयारी हम आप लोगों के लिए कराते हैं। और बस 25 तारीख ज्ञान बिंदु सर रोशन सर से अभी बात हुई है, तो 25 तारीख के लगभग 25 या 26 को बीएससीसी का पीडीएफ उनका लॉन्च जगह आ जाएगा। तो उसके बाद बीएससीसी का टेस्ट सीरीज जैसे हम अभी bihar daroga का करा रहे हैं, ऐसे ही बीएससीसी का भी टेस्ट सीरीज डेली शाम को आप लोगों के लिए कराया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।